हेलो स्टूडेंट कैसे हो सभी आई होप सब ठीक होंगे अपने आने वाले एक्जाम की तहरी को जबर्दस तरीके से कर रहे होंगे भी आज की कलास के अंदर अर्याना जी के की टैस्ट स्रीज नंबर 48 इससे पहले हमने आपको 47 टैस्ट कंपलीट करवा दिये अगर वो नहीं करें तो उनके लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर या फिर पूरी की पूरी पूरी प्लेलिस्ट बनागे दे रहे एक बार उनको भी जाकर चेक कर लीजिए अगर चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करकर नोटिफिकेशन बैल को ओल पर क कि उसन आये तो सबी मंडलों को हम कवर करते चले जाएंगे जैसे कि अगर करनाल मंडल की एक बात करें करनाल मंडल के अंतरकत करनाल पानिपत और कैथल जिला आता है फृद्दाबाद मंडल की अगर बात करें फृद्दाबाद पलवल और नू है अगर अंबाला मंडल की अंबाला पंचकुला कुरुग छेतर और यमननगर आजेगा अगर रोत्तक मंडल की बात करें तो रोत्तक सोनिपत जज़र बिवानी और दादरी भी अगर इंसार मंडल की बात करें तो इंसार मंडल के अंदरकत इंसार और फत्याबाद सिरसा और जींड भी गुडगाओं मं कि अंतर को जोगियों ने परसिद्धी दिल्वाई थी right answer हो जाता है इमारा option number 3 बिल्कुल पर्षिद्धी दिल्वाई थी next question देखिए Safari कि यंतर को जोगियों ने परसिद्धी दिल्वाई के अंदर और भी पुरसों की वेस बुसा से रिलेटिड अग्जाम के अंदर क्योसन आ जाते है यानि कि खंडवा की से का जाता है एक परकार की पगड़ी साफा भी एक परकार की पगड़ी कलाता है और पागड़ी की अगर बात करें तो मारवाडी डंग की एक पगड़ी होती है अगर पाग की बात करें तो राजपुती डंग की एक बड़ी पगड़ी होती है इसी परकार अगर कमरी की बात करें तो आदी अस्तिन की कटी तक कमरी होती है अंगरखा की बात करें तो गणमाने लोकों को नीचे तक जूलता कलीदार पहनावा होता है अगर दोहर की बात करें तो आद से कते बारिक दोरे सूत की बड़ी मजबूत चादर जो सर्दियों के अंदर काम आती है अगर खेस की बात करें तो मोटे सूत की एक मोटी चद्दर होती है अगर टोपी की बात करें तो गांधी टोपी जैसी दिखाई देती और कुछ इपोर्टेंट माथे और शीर के अबुसन है जो अग्जाम के अंदर पूछ लिए जाते हैं और एक क्यूसन तो यहीं से रिलेटेड बनता है बनता है तो सारे क्यूसन को हम कवर करते चले जाएंगे टिक्के की अगर बात करें तो माथे पर लटकता रहता है एक पर करें तो कानों के अंदर डंडे की अगर बात करें तो कानों के पास लटकते चांदी के होते हैं अकसर चाज की अगर बात करें तो माथे पर लटकता है भी नत की अगर हम बात करें तो नाग के अंदर पहने जाने वाली सोने की होती है पुरली की अगर बात करें तो नाग के अगर गौफ की बात करें तो गले का जेवर हो गया और पुर्शों के लिए खास कर अगर कंठला की अगर बात करें तो गले का जेवर होता है अगर पत्री की बात करें तो गले का जेवर होता है अगर तगडी की बात करें तो कमर का जेवर होता है और पलू चांदी का जेवर ह वर्ग से समन दित है तो इस राणा अमारा राइट आंस रोजेगा ओप्सन नमबर टू बिल्कुल इस क्यूशन का राइट आंस रोजेगा नेक्स्ट क्यूशन वेरी वेरी इपोर्टन क्यूशन 1984 के अंदर हरियाना की सबसे लोग प्रिये फिलम जिसके गीत आज भी पर्च लिता है 1984 के अंदर चंदरावल रिलीज हुई थी ओप्सन नमबर और बिल्कुल क्यूशन होजेगा 1984 के अंदर अरियाना की सबसे लोग प्रिये फिलम थी चंदरावल अब चंदरावल फिलम से रिलेटिड अग्जाम के अंदर रिपोर्टेंट क्यूशन बन सकते हैं तो उन सबी को कवर करेंगे भी 1984 के अंदर रिलीज हुई थी चंदरावल फिलम जो एक परकार की अरियानवी फिलम थी और यह रिलीज होने वाली तीसरी अरियानवी बासा की फिलम थी और पहली आर्थिक रूप से सफलतम फिलम बोल सकते हो इसको इसके अंदर अगर बात करें तो सिरी देवी संकर पर बाकर उसा सरमा के दोवाराई निर्मित और जैंत पर बाकर थे इसके निर्देशित और फिलम का संगीत था वो जेपी कोस्ची के दवार वैवस्तित किया गया था भी इसके अंदर गाडिया लोहार सुमदाई की एक लड़की थी उसकी चंद्रावल और एक अरियानवी जाट लड़के का नाम था भी सूरज के बीच के अंदर ये एक दुखद बरेम समद की काहनी को बताती है भी Next question is, Seaswaal सENSTKURTी से सममदित जिला पूच लिया, कौन सा है, Seaswaal सENSTKURTी से सममदित जिला होजेगा भी, Haryana का इंसार जिला, Option Number 4, बिल्कुल करेक्ट होजेगा, Seaswaal सबहता से सममदित Haryana का इंसार जिला, इंसार जिले से रिलेटिड अगर अगजाम के अंदर क्यों सना आए तो लाला लाज पत्राई विस्वीदाले भी इंसार जिले के अंदर रस्तीत है एशिया की सबसे नमबर वन विनिविश्टी हरियाना एगरी कल्चर किर्शी विस्वीदाले सीसी अच्चे यू चोदर इचरन सिंग अरियाना एगरी कल्चर विस्वीदाले फी काफी मात्रा के अंदर जो बरतन है वो आदके बुने हुए सीसवाल सबगता की जनकों को पहले यहाँ पर भी चाग के विस्वे के अंदर बिल्कल विजारिवारी नहीं थी यहां पर भी जो बरतन बांड़े है वो काली बंगा के इस्तान से मिली हुई सामगिरी से एक दम मिलते जुलते हैं यहां पर कुछ मिट्टी के चीतरी चूड़ियां और मनके भी प्राप्त हुएं और खास बात है भी एक तमबे के थ्टे जो भी यहां से प्राप्त हुए भी खेतरी है राजसतान के और तमबे की खानों के अंदर यहां पर तमबे का फ्रैयोग होने लगा था भी बाकी इसकी कम्पलीट पीडियो अवका लिंक आपको वीडियो को डिस्क्रिप्सिन बॉक्स के अंदर मिल जएगा भी पंजाब इस विदैले के डॉक्टर सूर्जबान के दोबारा इसकी खुदाई की गीती सुरुवाती के अंदर नेक्स्ट किसने भी पानिपत की तीश्री लड़ाई एहमद साभदाली और किसके भी चुई थी नमबर थ्री बिलकुल हमारा करक्टो जेगा इस यूद के अंदर मराठों की बूरी तरह से आर हुई थी नेक्स्ट क्यूसन है क्यूसन नमबर एट अरियाना के अंदर राजा हर्स का टिला पूछ लिया कहां पर स्थित है अरियाना के अंदर राजा हर्स का टिला थाने सर के अंदर स्थित है और थाने सर कहां पर होजेगा अरियाना के कुर्ग छेतर जिले के अंदर थाने सर स्थित में तक बारतिय पुराता हुशंस्तान नई दिल्ली के ततकाली निदेशक सिरी बर्ज मोहन पांडे के मारग दरसन पर इसका पता चलाता भी नेक्स्ट किसेन किसेन नमबर नाइन निमलिक्त में से बताना है भी कौन सी अरियाना की जील नहीं है कौन सी जील है वो अरियाना की जील नहीं है तो कोटला जील और खलील पूर जील और दमदमा जील ये सारी की सारी अरियाना की जील होजेगी चिलका जील होगी ये एक खारे पाने की जील है और चिलका जील की अगर बात करें तो भारत के उड़ी साराजे के अंदर होजीगी और इपोर्टेंट क्यूसन जीलों से कवर कर लेंगे जैसे की दमदमा जील की अगर बात करें तो दमदमा जील की स्तिति होजीगी हरियान के गुरुग्राम जिले के अंदर सुल्तानपूर जील के अगर बात करें फुरूक नगर गुडगाओं के अंदर कोटला जील होजेगी मेवात यानि की नुहे के अंदर बढखल जील होजेगी सबसे पुराने जील होजेगी पर जन सिंक्या के अदार पर सबसे छोटा जिला कौन सा होजेगा जन सिंक्या के अदार पर होजेगा भी पंचकुला और छोटा जिला होगया अरियाना का फरिदाबाद बरंतु फरिदाबाद जिले के अंदर सबसे ज़्यादा जन सिंक्या के अदार पर भी नेक्स्ट क्यूसन देखिए क्यूसन नमबर 11 मारकंडा नदी कहां से निकलती है सिवालिक की पाडियों से उप्सन नमबर 1 बिलकुल कुरेक्ट हो जएगा सिवालिक की पाडियों के अगर बात करें तो यह नदी इमाचल परदेश की दरती दर के सिवालिक नमक पाडियों के दक्षन डाल से निकलती है और अमबाला के अंदर काला अम नमक स्तान पर अरियाना राज्ये के अंदर प्रिवेस करती है दक्षन की और यह बैती हुई नदी कुर्ग छेतर जिले के दक्षन पस्चिम के अंदर दिशादारन करती है और दक्षन पस्चिम की और बैतिव यह नदी पेवा के निकट अरून आये नामक गाउं के पास सनिय नामक जील के अंदर जो सर्स्वती नदी में मिल जाती है जो आज सर्स्वती नदी है वो विलिप्ट हो चुकिया अग वेद के अंदर सर्स्वती नदी का जिकर हुआ था क्यूसर नमबर टवैल तरी लोग दरपन पुस्तक किसके दवारा लिखी गी ती तो रोईस्च्यूसर का राइट आंछर होजेगा भी नेमी भी रमायन की रचन की गी थी, next question, question number 14, हर्याना का इतियास और नव रतन ओफ अर्याना पुस्त के किस ने लिखी थी, history of हर्याना और नव रतन ओफ अर्याना पुस्त के किस के दोवारा लिखी गी थी, right answer हो जाता है, पंडित सिरी राम सर्मा के दोवारा, option number 2, बिलकुल correct हो ज जाड़ो फिरी उपनियास के लिखे कोजेंगे, राजा राम सास्तरी, पंडित सिरी राम सर्मा से रिलेटिड अग्जाम के अंदर important question बने, तो पंडित सिरी राम सर्मा का जनम, एक अक्टूबर 1899 को जजजर जिले के अंदर हुआ था, 1921 के अंदर खिलाफत अंदोलन के अ next question है, question number 15B, योग गुरु बाबा राम देव का जनम, अरियाना के किस जिले के अंदर हुआ था, योग गुरु बाबा राम देव का जनम, अरियाना के मेंदरगड जिले के अंदर, option number 4 बिल्कुल correct होजेगा, स्वामी राम देव का जनम, मेंदरगड जिले के अगर गाउं पूछे तो अलिपूर गाओं के अंदर सैद अलिपूर गाओं के अंदर एक अहीर प्रिवार के अंदर 25 दिसम्बर 1965 को इनका जनम हुआ था यहीं से रिलेटिड एक्जाम के अंदर पिछले एक्जाम उठा कर देखोगे तो यह किसन भी आया था इनके बच्पन का नाम पूछे तो गुलाब बोदेवी और इनके पिता का नाम होजेगा भी राम निवास बाकी इसकी कम्प्लीट पीडियेफ का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बोक्स के अंदर मिल जेगा वहां से आप डाउनलोड कर सकते हो 1995 के अंदर दिवे योगी मंदिर ट्रेष्ट के मुखे संस्तापकों के अंदर सामिल हुए थे 6 अगस्त 2006 को पतंजली योगपीट की सुरुवात की थी नेक्स्ट क्यूसन है 16 साथ चोका खोरी का मेला कहां पर लगता है अर्याना के अंदर साथ चोका खोरी का मेला गुरु ग्राउन जिले के अंदर ओपस नंबर थरी बिलकुल करेक्ट हो जेगा गुडगाउन जिले के अंदर माता मसानी का मेला लगता है सीतला माता का मंदिर अर्यानवी सिनेमा के इतियास के अंदर पहली फिलम पूछ ली अर्फुल सिंग जाट जुलानी पहली फिलम थी अगर सफलतम फिलम की एगर बात करें तो चंद्रावड थी भी जो 1984 के अंदर रिलीज हुई थी अर्यानवी फिलम पूछे तो अर्यानवी फिलम पूछे तो अर्यानवी फिलम निर्देशक पूछे तो आनद कुमार हो जेंगे अर्यानवी का पर्थम उपनियास पूछे तो जाड़ू फिरी किसके दवारा लिखा गया था राजाराम सास्त्री के दवारा लिखा गया था नेक्स्ट क्युसन है भी चिकारा परजनन के अंदर अर्यानव के अंदर कहां प्रस्तित है चिकारा परजनन के अंदर अरियान के अंदर काहां परस्तीत है कैरू बीमानी के अंदर भी ओप्सन नमबर टू बिल्कुल करेक्ट होजेगा चिकारा परजनन के अंदर कैरू बीमानी के अंदर ब्लैक बग परजनन के अंदर पूछे पीपली कुरक्षेतर जिले के अंदर होजेगा अगर गिद सरक्षन परजनन के अंदर पूछे तो पिंजोर पंचकुला जिले के अंदर होजेगा अगर फी सेंट पर जनन के अंदर की बात करें तो मोरनी पंचकला जिले के अंदर होजेगा अगर रैड जंगल फाउल पर जनन के अंदर पुछे तो पिंजोर पंचकला के अंदर होजेगा भी एक क्यूशन से रिलेटिड आपको बहुत सार इपोर्टन क्यूशन कवर करवाई नेक्स्ट क्यूशन देखिए भी अरियाना उच नियाले कहां पर करिकिता है अरियाना उस्तम नियाले यानि कि हाई कोट की अगर बात करें चंडीगण जिले के अंदर और आप्स्ट नंबर 3 बिल्कुल करेक्ट हो जेगावी चंडीगण नेक्स्ट कूसन देखिए कूसन नंबर 20 खिलाडियों और उनके खेल के सम्बन के अंदर बतानावी खिलाडियों और उनके खेल के संबंद के अंदर नेमलिक्त में से पताना भी कौन सा यूगमlevant है वो गलत है विजेंदर सिंग होजेंगे भी मुक्के बाजी से रिलेटिड गीता जूची की एगर बात करें तो एथलेटिक प्रतिक्स से रिलेटिक्स यानि की दोड़ से कपिल देव की अगर बात करें किर्केट से ममता खरब की अगर बात करें तो आज की कलास के अंदर आपको यह टोप वेरी वेर इपोर्टन किशन करवाए इसकी पीडियेफ का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्सिन बॉक्स के अंदर मिल जएगा कलास कैसी लिगी कॉमेंट बॉक्स के अंदर अपने प्रतिक्रिया जुरूर दें आपसे यही उमीद है कलास को जादा से जादा लाइक और शेयर करें आपका एक लाइक एक शेयर हर बार नेक्स्ट वीडियो के लिए बहुत सार मोटिविशन देता है नेक्स्ट कलास के अंदर हम HSC और HTET के लिए जो साइंस की सीरी सुरू कर रखी थी वो कलास को हम कवर करेंगे मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो के अंदर भी